व्यूज में एक झलक। बुलेट या नंबरिंग जोड़ना। बुलेट बिंदु या बुलेट तारांकन चिन्ह, ब्लैक डॉट, वर्ग, वृत्त, ग्राफिक्स या अन्य चिन्ह होते हैं जो पाठ्य से पहले पाया जाता है, जो प्रमुख वस्तुओं या अन्य महत्वपूर्ण पाठ्य की पहचान करता है। किसी भी बुलेट को लगाने के लिए हमें टेक्स्ट लाइन चुनना और बुलेट और नंबरिंग डायलॉग बॉक्स खोलना होता है। अपनी पसंद की किसी भी बुलेट पर क्लिक करें और ओके पर क्लिक करें। लेकिन लागू बुलेट हटाने के लिए बुलेट के बजाय नन विकल्प चुनें और ओके पर क्लिक करें। डेटा व्यवस्थित करने के लिए टैब का उपयोग करना। कीबोर्ड पर टैब कुंजी का उपयोग टेक्स्ट लाइन पर किसी विशेष स्थिति में डेटा या पाठ्य के हिस्से को संरेखित करने के लिए किया जाता है। व्यूज में एक झलक। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हमें डॉक्यूमेंट के पांच अलग-अलग व्यू देता है और प्रत्येक का अन्य की तुलना में अपना लाभ है। हम डॉक्यूमेंट के लिए किसी भी निम्नलिखित व्यू का चयन करने के लिए व्यू टैब पर क्लिक कर सकते हैं। सामान्य लेआउट। सामान्य व्यू के अंतर्गत हम पाठ्य फॉर्मेटिंग के साथ एक ही पृष्ठ प्रदर्शित कर सकते हैं, लेकिन बिना किसी आरेखण, टिप्पणियों या स्तंभों के। वेब लेआउट। यह व्यू डॉक्यूमेंट को इस प्रकार प्रदर्शित करता है कि वह एक वेब पेज की तरह दिखाई देता है। प्रिंट लेआउट। इस व्यू में हम देख सकते हैं कि किस प्रकार डॉक्यूमेंट अपने पेज अंतराल के अनुसार प्रिंट होगा। रीडिंग लेआउट। रीडिंग लेआउट के अंतर्गत डॉक्यूमेंट आसान नेविगेशन के लिए पेजों की थंबनेल इमेज के साथ पूर्ण पेज व्यू में प्रदर्शित होता है। आउटलाइन लेआउट। यह व्यू व्यापक स्तर पर डॉक्यूमेंट की सामग्री की संरचना करने और डॉक्यूमेंट को विभिन्न खंडों में व्यवस्थित करने के लिए है।